good evening friends, तो एक बार फिर से हम हाजिर हो चुके हैं आप सभी के बीच हिंदी का class लेकर, जिसमें हम आपको किताब के माध्यम से हिंदी पढ़ना और लिखना दोनों सिखाएंगे। यदि आप हिंदी पढ़ना चाहते हो तो आप हिंदी पढ़ लेना, अगर आप लिखना सीखना सीख रहे हैं तो आप जो है ना मेरी आवाज़ को सुन करके आप लिखना सीखिएगा। तो आइए इस class को हम शुरू करते हैं। class को शुरू करने से पहले इस class को कर दीजिए Like, और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, अभी तक SUBSCRIBE नहीं किए हैं तो नीचे लाल बटन जो दिख रहा है ना उस पर आप दबा करके चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, और साथ में जो Bell icon दिख रहा है तो ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हम जब भी class अपलोड करेंगे तो आप तक पहुंचता रहेगा। तो आइए शुरू करते हैं। तो आज का हमारा कहानी है धरती का स्वर्ग कश्मीर। तो आइए इस कहानी में हम लोग कश्मीर घूमते हैं, यानी कश्मीर के बारे में जानते हैं, ठीक है ना, जिसको धरती का स्वर्ग कहा जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए, अब आपका क्या काम है कि अगर आप पढ़ना सीख रहे हैं तो प्रत्येक शब्द को ध्यान से सुनिए कि हम कैसे पढ़ रहे हैं। मेरे पढ़ने से पहले आप पढ़िएगा, उसके बाद मिलाइएगा, ठीक है ना, मेरे आवाज़ को सुन करके कि आप सही पढ़ रहे हैं या नहीं पढ़ रहे हैं। अगर आप लिखना सीख रहे हैं तो इसको जो है ना आप मेरी आवाज़ को सुन लेना, ठीक है ना, उसके बाद जो है ना लिखना। या पढ़ते समय अगर आप पढ़ना लिखना दोनों सीखना चाह रहे हैं तो क्या करना, पढ़ते समय आप प्रत्येक शब्द को ध्यान से देखना। इसमें जो है ना आपको आधे अक्षर वाला भी शब्द मिलेगा, तो इसको ध्यान से देखिएगा ताकि आपको वहीं लिखने को आएगा तो आसानी से लिख दीजिएगा, ठीक है ना। तो चलिए फिलहाल यहाँ पे देखते हैं और class को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे कश्मीर का प्राकृतिक, देखिए यहाँ पे ये थोड़ा कठिन शब्द है, ध्यान से देखिए। प्रा, प में र पदेन, आ की मात्रा प्रा, फिर क में री की मात्रा, ती क, प्राकृतिक सौंदर्य और आकर्षण अनुपम है। लोग कहा करते हैं कि कश्मीर भारत का मुकुट है। यहाँ की झील का प्रमुख आकर्षण इसके मध्य में स्थित नेहरू पार्क है। तो कहीं पर विशाल हिमाच्छादित पर्वत, देखिए यहाँ पे हिमाच्छादित, ठीक है ना, इसको दिन ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है, पर्वत शिखर है। यहाँ सुषमा हंसती है और सौंदर्य बिखरता है। झीलों के पानी पर सूर्य की किरणें, किरणें इसको पढ़िएगा, ठीक है ना, स्वर्ण लहरों सी उठती हुई प्रतीक होती हैं। ऊंचे ऊंचे पर्वतों पर काले काले मेघ इंद्रधनुषी छटा बिखेरते हुए प्रतीत होते हैं। कश्मीर को सौंदर्य और शोभा की खान तथा झील और झरनों की भूमि भी कहा जाता है। श्रीनगर कश्मीर की राजधानी है। श्रीनगर की पठानकोट से दूरी लगभग दो सौ, सौ होगा, दो, दो लिखा है, देखिए दो नहीं लिखा है, दो सौ साठ मील है। देखिए यहाँ पे गलत लिख दिया है, दो सौ होगा, ठीक है ना, दो सौ गलत हो गया, ठीक है ना, दो सौ यहाँ पे एक एकले रहेगा और यहाँ पे डबल रहेगा, दो सौ साठ मील है। पठानकोट से श्रीनगर के मध्य अनेक मनोरम व प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण स्थान पड़ते हैं। देखिए इसमें जो है ना बहुत ज़्यादा जो है ना कठिन शब्द है और AadheAksharWaleShabd है, इसको जो है ना बार बार पढ़िएगा। अगर इस class को कंप्लीट होने के बाद भी एक बार और आप रिपीट कर लीजिएगा और अच्छे तरीके से शब्द को देखकर ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे देखिए, श्रीनगर स्थित डल झील का सौंदर्य तो अवर्णनीय है। डल झील पर तैरते हुए शिकारे बरबस ही सबका मन मोह लेते हैं। शिकारा एक विशेष प्रकार की नाव होती है। शिकारे की बनावट पतली व नुकीली होती है। इसकी सीटें बहुत आरामदायक होती हैं।
शिकारों को पान के आकार की पतवार से खेपा जाता है। शिकारे पर आप बैठ और लेट भी सकते हैं। शिकारे पर ही आप आवश्यक सामान भी खरीद सकते हैं, क्योंकि यहाँ शिकारों पर ही दुकानें चलती हैं, जिन पर साग सब्जी, फल फूल व अन्य सामान मिलता है। यहाँ तक कि शिकारों पर डाकखाने भी होते हैं। डल झील के मध्य में स्थित नेहरू पार्क इसका प्रमुख आकर्षण है। नेहरू पार्क की सुंदरता पर्यटकों का मन मोह लेती है। यहाँ की चाय भी अत्यंत स्वादिष्ट, देखिए यहाँ पे स्वादिष्ट जो है ना, इस तरह से आप पढ़िएगा और लिखिएगा। इसमें क्या है, आधा स वा दी आधा मूर्धन्य श, फिर यहाँ पे ट, तो क्या होगा, स्वादिष्ट होती है, जिसे कहवा कहा जाता है। मंद वायु और वातावरण हर किसी को स्वयं में खो जाने के लिए मजबूर कर देते हैं। यहाँ का चश्माशाही जलप्रपात भी प्रसिद्ध है। देखिए यहाँ पे प्रसिद्ध जो है ना, इस तरह से भी लिखा मिलेगा, इस तरह से अधिकतर प्रसिद्ध द में इस तरह से लिखा रहेगा प्रसिद्ध। ठीक, चश्माशाही का जल स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक है। प्राचीन समय में राजा महाराजा और बादशाह इसी के जल का सेवन करते थे और अपने शरीर को स्वस्थ रखते थे। आज भी चश्माशाही के जल को बहुत उपयोगी, लाभदायक और स्वास्थ्यप्रद माना जाता है। देखिए कठिन से कठिन शब्द है, इसको आप ध्यान से देख लीजिएगा। इसको क्या पढ़ेंगे? स्वास्थ्यप्रद। ठीक, चलिए यहां पे देखिए, पहलगाम सौंदर्य और स्वास्थ्य की दृष्टि से अत्यंत उपयोगी स्थान है। यहाँ का सौंदर्य देखते ही बनता है। पहाड़ों पर मंडराते बादल सबका मन मोह लेते हैं। वे रह रहकर धूप से आँख मिचौली खेलते रहते हैं। यहाँ की प्राकृतिक सुषमा को देखकर लोग मुग्ध हो जाते हैं। वे कभी यहाँ के मेघों को देखते हैं तो कभी निकट ही प्रवाहित होती जलधारा को। हरी हरी मखमली घास के मैदान, फूलों की क्यारियाँ, चिड़ियों की चहचहाहट, सभी कुछ पर्यटकों के मन को मोह लेती हैं। पहलगाम के अतिरिक्त गुलमर्ग का प्राकृतिक सौंदर्य भी अत्यंत मनोहारी है। गुलमर्ग का मनोरम दृश्य पर्यटकों को सहज ही अपनी ओर आकर्षित कर लेता है। विश्व भर में प्रसिद्ध गोल्फ का मैदान यहीं पर स्थित है। गुलमर्ग को भारतीय पहाड़ों की रानी कहा जाता है। यहाँ के मैदानों में चरती भेड़ें वृक्षों पर कलरव करते पक्षी हिमाच्छादित पर्वत शिखरों के साथ अठखेलियाँ करते बादल और आकाश में स्थित सतरंगा इंद्रधनुष सबका मन मोह लेते हैं। कवि श्रीधर पाठक ने लिखा भी है कि प्रकृति यहाँ एकांत बैठ निज रूप संवारत संवारत, ठीक। कश्मीर का वास्तविक सौंदर्य तो यहाँ के खूबसूरत गांवों में देखने को मिलता है।
अखरोट और सेबों से लदे वृक्ष, केसर और फूलों की सुगंध तो गांवों में ही देखने को मिल पाती है। तो इस तरह से जो है आप किताब के माध्यम से हिंदी पढ़ने और लिखने का आप प्रैक्टिस कीजिएगा। देखिए इस class में जो है ना आपको बहुत ज़्यादा कठिन से कठिन और AadheAksharWaleShabd जो है ना मिला है पढ़ने के, तो आप जो है ना इस class को हो सके तो एक बार और रिपीट कर लीजिएगा और जो भी इसमें कठिन शब्द है उसको लिखने और पढ़ने का आप प्रैक्टिस अच्छे तरीके से कर लीजिएगा, ताकि वही शब्द आपको पढ़ने या लिखने को आता है तो आप आसानी से पढ़ या लिख देंगे। तो चलिए आज के इस हिंदी पढ़ने की class में बस इतना ही। आज का यह कहानी आपको कैसा लगा है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस class को अपने सभी फ्रेंड को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि वे भी इस class के माध्यम से हिंदी पढ़ना लिखना सीखते रहे। जय हिंद फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट class में।